नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं CISF का फर्स्ट पार्ट, यानी कि प्रैक्टिस सेट फर्स्ट जो है हम लोग कवर करेंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखें। अगर आप CISF का एग्जामिनर हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखें और मेरे इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके और बेल का आइकन दबा करके जुड़ जाइए, ठीक है फ्रेंड्स। क्योंकि मैं आज से जो है प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आपके लिए ये बेहद ज़रूरी है कि आप प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करें और कुछ क्वेश्चन को याद रखें, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? डियर फ्रेंड्स, मैं आपको हर एक क्वेश्चन के लिए आपको तीन सेकंड का एक्स्ट्रा टाइम दूंगा। इन्हीं तीन सेकंड में आपको जो है क्वेश्चंस का आंसर चुनना है, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको आंसर बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए अमृतसर में हुआ था, ठीक है। मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन अमृतसर में हुआ था फ्रेंड्स, 1908 ईस्वी में हुआ था, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। 1908 ईस्वी में मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन हुआ था, ठीक है। अब मुस्लिम लीग का जो, यानी कि मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स, वो 30 दिसंबर 1906 में हुआ था, ठीक है। 30 दिसंबर 1906 में हुआ था स्थापना। और जब ये सम्मेलन की बात की जाए फ्रेंड्स तो 1908 में हुआ था, ठीक है, लगभग दो वर्ष बाद, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि औरंगजेब ने किस सिख गुरु की हत्या करवाई? Option number B Guru Tegh Bahadur की, ठीक है। औरंगजेब ने फ्रेंड्स सिख धर्म के नौवें गुरु तेग बहादुर को 1675 ईस्वी में मृत्युदंड दिया था। तेग बहादुर जो थे फ्रेंड्स सिख के नौवें गुरु थे, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब हुआ था? ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। Dear friends, French East India Company की स्थापना सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और मैं थोड़ी सी और जानकारी देता हूँ फ्रेंड्स, ये जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्रथम जो कारखाना भारत में जो खोला था फ्रेंड्स, वो सूरत में खोला था और सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में खोला था, ठीक है। कारखाना की बात की जाए तब फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है कि पृथ्वी के दोनों ओर कौन से ग्रह हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पृथ्वी के दोनों ओर कौन से ग्रह हैं? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा, मंगल और शुक्र, ठीक है। पृथ्वी के दोनों ओर मंगल और शुक्र ग्रह है, ठीक है फ्रेंड्स। मंगल ग्रह जो है फ्रेंड्स पृथ्वी की तरह धुरी पर घूमती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है फ्रेंड्स कि महावीर की माता कौन थी? महावीर की माता कौन थी?
ऑप्शन नंबर सी राइट होगा फ्रेंड्स। महावीर की माता का नाम त्रिशला था, ठीक है। अब महावीर के पिता का नाम क्या था फ्रेंड्स? महावीर के पिता का नाम था सिद्धार्थ, ठीक है। महावीर के पिता का नाम सिद्धार्थ था। और महावीर का जो बचपन का नाम था फ्रेंड्स वह वर्धमान था, ठीक है। वर्धमान जो था महावीर के बचपन का नाम था, उसके पिता का नाम सिद्धार्थ था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? ऑप्शन नंबर सी बाबर, ठीक है। कृष्णदेव राय जो थे फ्रेंड्स वो बाबर के समकालीन में थे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स कि ये जो कृष्णदेव राय थे ये विजयनगर का महानतम शासक थे, ठीक है। विजयनगर का महान शासक थे कौन? कृष्णदेव राय। और ये किसके समकालीन थे? बाबर के, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1930, ठीक है। नमक सत्याग्रह जो फ्रेंड्स 6 अप्रैल 1930 ईस्वी में जो स्टार्ट हुआ था, ठीक है। इसको स्टार्ट किया था किसने? गांधी जी ने स्टार्ट किया था, ठीक है। और मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स ये जो है गांधी जी जो है 12 मार्च 1930 को अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से 78 अनुयायियों के साथ जो है भुज जिला के दांडी तटी गांव की यात्रा की थी, ठीक है। ये भी पूछा जाता है। तो इसकी शुरुआत जो हुई थी फ्रेंड्स अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है दक्षिणी भारत में दांडी मार्च का संचालन किसने किया था? दक्षिणी भारत में दांडी मार्च का संचालन किसने किया था? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा राजा जी, ठीक है। दक्षिण भारत में दांडी मार्ग का संचालन राजा जी के द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे मैं लेकर रहूंगा, ये किसका कथन है? बहुत ही फेमस है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स अजंता और एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? Option number D right answer होगा फ्रेंड्स महाराष्ट्र, ठीक है। अजंता और एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य में अवस्थित है, ठीक है। अजंता और, और जो एलोरा महाराष्ट्र के जो है फ्रेंड्स औरंगजेब यानी कि औरंगाबाद जिला में अवस्थित है, ठीक है। औरंगाबाद जिला में अवस्थित है कौन? अजंता और एलोरा की गुफा, ठीक है। और ये किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में। और जिला की बात की जाए फ्रेंड्स तो औरंगाबाद, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विश्व में अभ्रक का सबसे बड़ा भंडार किस देश में है? Option number A right answer होगा भारत, ठीक है। विश्व में जो है फ्रेंड्स अभ्रक का सबसे बड़ा भंडार जो है भारत में है, ठीक है। भारत जो है फ्रेंड्स अकेला जो है विश्व का 90% अभ्रक जो है पूर्ति करता है, ठीक है, उत्पादन करता है 90%, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, अगर पूछा जाए कि भारत जो है विश्व में कितना परसेंट जो है अपना खुद जो उत्पादन करता है अभ्रक, तो वो 90%, ठीक है, 90%। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला है बांदीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है?
ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, कर्नाटक, ठीक है। बांदीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य कर्नाटक में अवस्थित है, ठीक है। और ये जो फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1973 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। और ये जिम अगर आपसे पूछा जाए फ्रेंड्स कि जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है फ्रेंड्स, और जिम कार्बेट का पूछा जाए फ्रेंड्स तो उत्तराखंड बताना, ये भी बहुत ही क्या बोले आपको फेमस है, ठीक है। और जिम कार्बेट जो फ्रेंड्स उसमें जो है बाघ, हाथी, चीता, हिरन यही सब है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अगला है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है, ठीक है। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा महानदी, ठीक है। तो हीराकुंड बांध जो है फ्रेंड्स महानदी पर अवस्थित है, ठीक है। हीराकुंड बांध जो है फ्रेंड्स विश्व की सबसे लंबी नदी बांध है, ठीक है। विश्व की सबसे लंबी नदी बांध हीराकुंड बांध है, ठीक है फ्रेंड्स, इसे भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, गोदावरी नदी का उद्गम बिंदु क्या है, ठीक है। Option number A right answer होगा, ठीक है। गोदावरी नदी का उद्गम बिंदु नासिक है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भारत का जो संविधान लागू हुआ था फ्रेंड्स 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। अगर पूछा जाए फ्रेंड्स ये बनकर कब तैयार हुआ था, तब इसका राइट आंसर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को, ठीक है। ये बनकर यानी कि बनकर तैयार हुआ था, लेकिन लागू जब हुआ था फ्रेंड्स ये 26 जनवरी 1950 को हुआ था। तो दोनों में कन्फ्यूजन ना हो, हो फ्रेंड्स, ठीक है। ये दोनों को अलग अलग है, दोनों लागू हुआ था फ्रेंड्स 26 जनवरी 1950 को, लेकिन बना था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र किस विषय से संबंधित है? बिल्कुल इजी है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है friends, option number D right होगा फ्रेंड्स, राजनीति से, ठीक है। कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है फ्रेंड्स वो किस विषय पर आधारित है, किस विषय से संबंधित है, तो राजनीति से संबंधित है, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखिएगा कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है राजनीति विषय पर संबंधित है, ठीक है। और आपसे अगर पूछा जाए फ्रेंड्स कि कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है राजनीति सिद्धांत का एक महत्वपूर्ण पुस्तक है, ठीक है, ये भी आपको बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला बहुत ही इजी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। अगला है फ्रेंड्स, भारतवर्ष में मताधिकार की आयु घटाकर 21 से 18 वर्ष कर दी गई, किसके द्वारा की गई? ठीक है, ऑप्शन आपको इस प्रकार दिया गया, आप 3 सेकंड ले लें। इसका right answer option number B हो जाएगा फ्रेंड्स, संवैधानिक संशोधन के द्वारा, ठीक है, संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो इसको घटाया गया था। अब आपसे पूछा जाए फ्रेंड्स ये किस संविधान संशोधन के तहत हुआ था फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर होगा इकसठवें, ठीक है, इकसठवें संविधान संशोधन के तहत जो है ये हुआ था। और इसका डेट था फ्रेंड्स उन्नीस सौ नवासी, ठीक है, अनुच्छेद 326 के तहत, ठीक है, अनुच्छेद 326 संविधान संशोधन 61, और ईस्वी पूछा जाए तो अठारह उन्नीस सौ नवासी, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। अगर इससे पूछा जाए फ्रेंड्स कि भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है, तो आपको इस, इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है फ्रेंड्स, कि भारत में जो है फ्रेंड्स संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है। देखते हैं किस, कितने का आंसर सही आता है। चलिए फ्रेंड्स आगे का क्वेश्चन देखते हैं। आगे का क्वेश्चन है, भारत का संविधान देश को किस रूप में वर्णित करता है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, राज्यों का संघ, ठीक है, भारत का संविधान राज्यों का संघ रूप में वर्णित करता है। अगर फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगला है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, पैंसठ वर्ष, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवा आयु जो है फ्रेंड्स पैंसठ वर्ष है, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सहित सभी अन्य जो न्यायाधीश होते हैं फ्रेंड्स उसकी आयु पैंसठ वर्ष होती थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि प्रा-, प्राथमिक या बुनियादी रंग किसे कहा जाता है? प्राथमिक या बुनियादी रंग किसे कहा जाता है? तो थोड़ा सा, थोड़ा सा लिखने में थोड़ा गड़बड़ी हो गई है, तो मैं आपको बता देता हूँ जी बी आर, ठीक है, इसको आप शॉर्ट फॉर्म में याद रखिएगा, जी बी आर. जी से हो गया ग्रीन, बी से हो गया ब्लू, आर से हो गया रेड, ठीक है, यानी कि हरा, लाल और नीला। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में है लाल, नीला और हरा, जी बी आर, ठीक है, जी बी आर, इसे याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला है शुष्क सेल का एनोड किस से बना होता है? शुष्क सेल का एनोड किससे बना होता है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, ग्रेफाइट से, ठीक है फ्रेंड्स। शुष्क सेल का जो एनोड बना होता है ग्रेफाइट से बना होता है, कार्बन से बना होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स कि फ्यूज तार की प्रकृति कैसी होती है? ये बहुत बार पूछा गया है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर दीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा फ्रेंड्स, उच्च प्रतिरोध होगा फ्रेंड्स और निम्न द्रवणांक होगा, ठीक है, उच्च प्रतिरोध और निम्न गलनांक होगा, ठीक है, यानी कि द्रवणांक होगा। तो विद्युत फ्यूज जो है फ्रेंड्स का प्रयोग परिपथ में लगे उपकरण की सुरक्षा के लिए किया जाता है, ठीक है, परिपथ की जो सुरक्षा के लिए ही विद्युत फ्यूज का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? ठीक है, बिल्कुल इजी है। Option number C right answer होगा, कार्बन डाइऑक्साइड CO2, ठीक है, CO2, कार्बन डाइऑक्साइड जो है फ्रेंड्स ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, तापमान के घटने से घटता है फ्रेंड्स, ठीक है, और तापमान के बढ़ने से बढ़ता है। तो अगर आप पहला ऑप्शन चूज कर रहे हैं तो बिल्कुल गलत कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ तापमान बढ़ने के साथ घटता बोला गया है फ्रेंड्स। अगर ये रहता तापमान बढ़ने से बढ़ता है तो ये राइट होता, लेकिन ऐसा तो यहाँ कहा नहीं गया है। यहाँ कहा गया तापमान घटने से घटता है, बिल्कुल घटने से घटता है, बढ़ने से बढ़ता है। तो इसे याद रखिएगा कि तापमान बढ़ने से ध्वनि का वेग भी बढ़ता है और घटने से घटता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला और अंतिम है क्वेश्चन कि धातु तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? ठीक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, आयन या छिद्र। तो सिंपल है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन से। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको सी I S F का जो है प्रैक्टिस सेट 1 कराया। आपको ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स जरूर कमेंट करके बताएं। अगर आपको कोई भी चेंजमेंट करानी हो, अगर किसी तरह का वीडियो आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।